हमारी पाठ्य पुस्तक में संकलित कहानी कला दो निबंध पर आज हम विचार करेंगे। प्रेमचंद ने कहानी कला का विशद विवेचन करने के लिए और उसकी समकक्ष विधाओं से तुलना करने के लिए कहानी कला से संबंधित तीन निबंध लिखे हैं। प्रथम निबंध हम पढ़ाए हैं, जिसमें उन्होंने कहानी और उपन्यास में जो कथा तत्व है या निबंध जो अंतर और समानता है उसको प्रकट किया है। कहानी के समान इतिहास में भी कथा तत्व होता है। प्रेमचंद ने इतिहास और कहानी के मुख्य अंतर को स्पष्ट करते हुए बताया है कि विश्व इतिहास में साम्राज्य के लिए लड़े गए युद्धों का चित्रण है। द्वंद्व का लेखा जोखा है। इतिहास पढ़ने से मानसिक ग्लानि उत्पन्न होती है, वह आनंद प्रदान नहीं करता। और प्रेमचंद कहते हैं कि जो वस्तु आनंद प्रदान नहीं कर सकती, वह सुंदर नहीं हो सकती। और जो सुंदर नहीं हो सकती, वह सत्य भी नहीं हो सकती। जहाँ आनंद है, वहीं सत्य है। साहित्य काल्पनिक वस्तु है, पर उसका प्रधान गुण है आनंद प्रदान करना, और इसीलिए वह सत्य है। समग्रतः साहित्य आनंद प्रदान करने वाली विधा है। वह मनुष्य का आत्मविश्लेषण करता है और दर्शन तथा अध्यात्म की खोज का प्रयास करता है और उसी क्रम में रस और आनंद प्रदान करता है। साहित्य का संबंध मनुष्य मात्र से है और यह जो कहानी है वह साहित्य का प्रमुख अंग है। यह कहते हुए प्रेमचंद ने उसे साहित्य की महत्वपूर्ण विधा भी बताया है। कहानी कला दो निबंध में प्रेमचंद ने कहानी का महत्व बताते हुए उसके विविध अंगों की ओर और तत्वों की ओर संकेत किया है। उन्होंने बताया है कि कहानी जीवन का यथार्थ और स्वाभाविक चित्रण करती है। और इस निबंध पर विचार करने से जो सामने आता है वह यह है कि कहानी में जीवन का वास्तविक यथार्थ नहीं होता। कहानी के यथार्थ से इतना ही तात्पर्य है कि हम कहानी में जो पात्र है उनके सुख दुख से प्रभावित होकर उनसे तादात्म्य स्थापित कर लेते हैं और उनके साथ हँसते रोते हैं और उन्हीं के साथ आनंद प्राप्त करते हैं। मनुष्य अपनी सीमाओं के कारण सूक्ष्म मन के समीप तो नहीं पहुँच सकता, किंतु वह कथा के सूक्ष्म चरित्र के निकट पहुँच जाता है।
कथा के माध्यम से मानव हृदयों में परस्पर निकटता आ जाती है। यद्यपि कथा यथार्थ की हूबहू नकल नहीं होती, लेकिन फिर भी वह हमें यथार्थ के निकट पहुंचाती है। प्रेमचंद कहते हैं कि कला दिखती तो है यथार्थ, पर यथार्थ होती नहीं। उसकी खूबी यही है कि वह यथार्थ न होते हुए भी यथार्थ मालूम हो। उसका मापदंड भी जीवन के मापदंड से अलग है। जीवन में बहुधा हमारा अंत उस समय हो जाता है जब हम, जब वह वांछनीय नहीं होता। जीवन किसी का दायी नहीं है। उसके सुख, दुख, हानि, लाभ, जीवन मरण में कोई क्रम, कोई संबंध ज्ञात नहीं होता। कम से कम मनुष्य के लिए वह अज्ञेय है। कला का यह यथार्थ जीवन से बढ़कर होता है, क्योंकि कथा साहित्य तो मनुष्य के द्वारा ही रचा गया है। उसमें एक सीमित जीवन और सीमित संसार का ही अंकन होता है। जहाँ कहीं भी कहानी का कोई तत्व मानवीय न्याय बुद्धि या अनुभूति की सीमा से बाहर निकलता है, उसे दंडित किया जाता है, क्योंकि कहानी पर संपूर्ण नियंत्रण मनुष्य का होता है, किंतु वास्तविक जीवन पर मनुष्य का नियंत्रण नहीं होता। प्रेमचंद ने कहानी के स्वरूप का विश्लेषण करते हुए उसकी व्यापक छवि को सामने रखा है। साहित्य की सभी विधाएँ उद्देश्यपूर्ण होती हैं। ये उद्देश्य युगानुसार बदलते रहते हैं। यही स्थिति कहानी की भी है। उसके विषय और शिल्प में भी भारी परिवर्तन हुआ है। पहले कहानियों में बहुरूपता, विचित्रता, कुतूहल, रोमांस था, मनोरंजन था, किंतु जीवन की समस्याएँ और मनोविज्ञान तथा अनुभूतियों की प्रचुरता और जीवन का सत्य नहीं था। उस परंपरा में आज पर्याप्त परिवर्तन हो गया है। उद्देश्य की दृष्टि से यूरोप में भी यह परिवर्तन सौ वर्षों में ही आया है। वहाँ भी पहले सामाजिक, ऐतिहासिक और दार्शनिक कहानियाँ, उपन्यास लिखे जाते थे। छोटी कहानियों पर कोई ध्यान नहीं था। लेकिन अब कहानियों में व्यापक परिवर्तन आ गया है। आज कहानी समयाभाव और जीवन संग्राम को चित्रित करती है। अपने जीवन में आवश्यक बुनियादी सुविधाएँ जुटाने के लिए मनुष्य को पर्याप्त संघर्ष करना पड़ता है। उसे मनोरंजन के लिए समय नहीं मिलता। अतएव वह कहानियों द्वारा कम से कम समय में विश्राम प्राप्ति का प्रयास करता है। प्रेमचंद की मान्यता है कि कहानी में मनोरंजन और मानसिक तृप्ति में से एक तत्व अवश्य होता है, किंतु उत्तम कहानी का आधार मनोवैज्ञानिक सत्य ही होता है।
कहानी के उद्देश्य पर चर्चा करते हुए प्रेमचंद ने कहा है कि विश्लेषण प्रेमचंद कहते हैं कि जीवन में नित्य उत्पन्न होने वाली समस्याओं से जो द्वंद्व उत्पन्न होता है, कहानी उस द्वंद्व से आकर्षक बन जाती है। प्रेमचंद कहानी के मुख्य उद्देश्य को रेखांकित करते हैं। उनकी मान्यता है कि कहानी में आनंद प्रदान करने की सर्वाधिक क्षमता होती है। कहानी चाहे घटना प्रधान हो या चरित्र प्रधान, उसमें चरित्र चित्रण की प्रधानता रहती है। कहानी का उद्देश्य संपूर्ण मनुष्य को चित्रित करना नहीं होता, अपितु उसके चरित्र का एक अंग मात्र दिखाना होता है। हमें उसी बात से आनंद प्राप्त होता है जिससे हमारा कुछ संबंध हो। कहानी अपने सजीव चरित्रों से आनंद सृष्टि करती है। प्रेमचंद के शब्दों में, जब हमारे चरित्र इतने सजीव और आकर्षक होते हैं कि पाठक अपने को उनके स्थान पर समझ लेता है, तभी उस कहानी में आनंद प्राप्त होता है। अगर लेखक ने अपने पात्रों के प्रति पाठक में यह सहानुभूति उत्पन्न नहीं कर दी तो वह अपने उद्देश्य में असफल होता है। संपूर्णतः हम यही कह सकते हैं कि कहानी भी अपने उद्देश्य को सार्थक सिद्ध करते हुए आज उत्कर्ष पर पहुँच गई है। उसमें विषय और शैली की दृष्टि से गुणवत्ता आ गई है और कहानी जीवन के निकट आ गई है। अब उसमें अनेक घटनाएँ और विविध चरित्रों का अंकन नहीं किया जाता, अपितु जीवन का एक प्रसंग आत्मा की तरह, आत्मा की एक झलक और सजीव हृदय स्पर्शी चित्रण करता है। उसकी शैली में भी कसावट आ गई है, वह कम शब्दों में मनोभावों का चित्रण करने में समर्थ है। अब कहानी में घटनाओं का कोई स्वतंत्र अस्तित्व नहीं रहा। उनका महत्व केवल पात्रों के मनोभावों को व्यक्त करने की दृष्टि से ही है। उसी तरह जैसे शालग्राम स्वतंत्र रूप से केवल पत्थर का एक गोल टुकड़ा है, लेकिन उपासक की श्रद्धा से प्रतिष्ठित होकर देवता बन जाता है। प्रेमचंद के विचार कहानी की सार्थकता को प्रकट करते हैं। कहानी का आधार अब घटना नहीं, अनुभूति है। उसका उद्देश्य अब स्थूल सौंदर्य नहीं है, वह तो सौंदर्य विधान करने वाली प्रेरणा चाहती है जो पाठक की सुंदर भावनाओं का स्पर्श कर सके।